बरसात के मौसम में fitkari भूल के भी अपने Plants में नहीं डालनी है, नहीं तो हरे भरे पौधे आपके बर्बाद हो जाएंगे। ऐसा क्यों है और क्या वजह है, क्यों नहीं हमें fitkari डालनी है बरसात के मौसम में, चलिए वीडियो में बात करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Love for Gardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले तो आप जो वीडियो में देख रहे हैं ये fitkari है पाउडर फॉर्म में। fitkari दो तरीके से आपको मार्केट में मिल जाएगी, या तो अगर आप चाहें तो fitkari एक लाल रंग की भी आती है और एक सफ़ेद रंग की, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो ये कोई भी कलर की हो, fitkari का सेम वर्क होता है। बस ये मेरे पास जो आप देख रहे हैं ये पाउडर फॉर्म में है, हल्का सा दरदरा है ये, तो इसको मैंने पीस लिया था, या मार्केट में ये पिसी हुई भी बहुत आसानी से मिल जाती है। इसका इस्तेमाल तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है Plants के लिए, लेकिन बरसात में इसका यूज़ अगर आप कर देते हैं तो plant में बहुत सारे नुकसान भी देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले मैं इसके फ़ायदे आपको बताती हूँ और फिर उसके बाद इसे क्यों नहीं देना है बरसात में वो भी बताऊंगी। तो देखिए, fitkari देने से plant में अगर जैसे बहुत सारी खाद देने के बाद भी और बहुत सारी केयर के बाद भी plant में फूल नहीं आ रहे हैं, तो फिर अगर आप fitkari का इस्तेमाल करते हैं तो fitkari से काफ़ी फ़ायदा आपके plant को मिलता है। वैसे तो fitkari कोई खाद नहीं है, इसे खाद की गिनती में नहीं गिना जाता है, लेकिन इसमें तीन ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं जिसकी वजह से इसे हम अपने Plants में देते हैं, जैसे कि पोटेशियम, सल्फर, एल्यूमिनियम। ये तीनों ही चीज़ें fitkari में पाई जाती हैं और इन्हीं की वजह से fitkari को हम अपनी gardening में यूज़ करते हैं। इसे फ्रूट्स के plant, वेजिटेबल के plant या फ्लावर के plant, हर तरीके के plant को दिया जाता है। इससे फूलों और फलों की संख्या बढ़ती है और जो हमारे plant होते हैं उसकी जो मिट्टी होती है वो काफ़ी हद तक एसिडिक बनी रहती है, क्योंकि इन तरीके के जो Plants होते हैं, जो फूलों के, फलों के, सब्जियों के plant होते हैं, उन्हें एसिडिक मिट्टी पसंद होती है। तो अगर आपकी मिट्टी अल्कलाइन है तो आप उसमें अगर fitkari का छोटा सा टुकड़ा डाल देते हैं तो उससे मिट्टी में काफ़ी अच्छी क्वालिटी आ जाती है। एसिडिक मिट्टी से क्या होता है, एसिडिक मिट्टी पानी होल्ड करती है। एसिडिक मिट्टी में अगर आप कोई खाद डालते हैं तो उससे plant को बहुत जल्दी मिलता है वो खाद। तो इस वजह से जो fitkari होती है वो gardening में यूज़ की जाती है। लेकिन अगर आप गलत तरीके से इसका इस्तेमाल करेंगे या गलत समय पे इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपका हरा भरा गार्डन बर्बाद हो जाएगा, आपके सारे Plants और सारी आपकी मेहनत सब ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए, रीज़न क्या है कि इसे बरसात में नहीं देना है, अब मैं उसके बारे में बात करती हूँ। क्योंकि अभी मैंने आपको बताया ही था कि जो fitkari होती है वो अल्कलाइन सॉइल को एसिडिक बनाती है।
और जब बरसात का मौसम आता है तो बारिश काफ़ी तेज़ होती है और काफ़ी दिनों तक बारिश होती रहती है। कभी दो दो तीन तीन दिन तक धूप ही नहीं निकलती है, इतनी ज़्यादा बारिश होती है। और क्योंकि बरसात का पानी अपने में ही एसिडिक होता है, ऐसे में अगर हम बरसात में fitkari का इस्तेमाल करते हैं तो plant की मिट्टी बेकार हो जाएगी, वो पानी को होल्ड नहीं कर पाएगी। ना ही अगर हम कोई खाद देते हैं या बरसात के पानी का ही कोई भी जो न्यूट्रिशन होता है वो plant नहीं ले पाएगा। तो ऐसे में हमारी सारी मेहनत जो हमने महीना भर पूरी गर्मी पूरी सर्दी अपने plants पे की है वो सारी ख़राब हो जाएगी और धीरे धीरे हमारे plants मरना शुरू कर देंगे। सबसे पहला इशारा होता है कि जो पत्ते होते हैं वो पीले पड़ना शुरू कर जाते हैं और धीरे धीरे सारे पत्ते plant से गिर जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा कि गलती कहाँ हुई है। लेकिन हाँ, अगर आपके यहाँ बरसात कम होती है या बहुत कम बारिश पड़ती है तो ऐसे में आप fitkari का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके यहाँ दो तीन महीना लगातार काफ़ी बारिश होती है और काफ़ी मात्रा में होती है तो ऐसे में आपका fitkari का इस्तेमाल नहीं करना है। सिर्फ उतने दिन नहीं करना है जितने दिन बारिश हो रही है, बाकी दिन आप कर सकते हैं। जैसे पूरा गर्मी fitkari का इस्तेमाल करिए, वो बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। दूसरी बात और बहुत ज़रूरी बात ये भी है, इसे आप किसी भी मौसम में जब भी आप दे रहे हैं, गर्मियों में अगर आप या किसी भी मौसम में जब fitkari दे रहे हैं तो उसको देते समय आपको ध्यान रखना है कि आपके जो plant की मिट्टी है, जिस plant में आप देने जा रहे हैं fitkari, उसमें हल्की सी नमी होनी चाहिए। जैसे कि आप इस समय देख सकते हैं मिट्टी आपको ड्राई नहीं दिख रही होगी। ये जो मिट्टी है देखिए, ये जो इस समय मेरे हाथ में है इसमें हल्की सी ड्राइनेस है, लेकिन जो मिट्टी अभी मैं आपको दिखाती हूँ ये वाली है इस plant की, इसमें हल्की सी नमी है। तो ऐसी नमी वाली जब मिट्टी हो तो ही आपको फिर fitkari का इस्तेमाल करना है, नहीं तो फिर आप मिट्टी को हल्का सा गीला कर लें, उसको पानी दे दें, उसके बाद फिर fitkari का इस्तेमाल करें तो फिर आपके plant में पॉजिटिव रिजल्ट आएंगे। वैसे देखिए fitkari के इस्तेमाल बहुत होते हैं, उसके बहुत फ़ायदे भी हैं। फूलों का आकार बड़ा करता है, नई ग्रोथ को देता है और जो फूलों फलों और कलियों की जो क्वांटिटी होती है उसको भी काफ़ी मात्रा में बढ़ाता है। लेकिन बरसात के मौसम में और जो मैंने बोला है कि सूखी मिट्टी में नहीं देना है, ये दो चीज़ों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो fitkari आपके plant के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद भी होती है। तो जो ज़रूरी चीज़ थी, क्योंकि बरसात का मौसम आ गया है, ऐसे में मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं आपको बताऊं कि fitkari इस समय आपको नहीं देनी है अगर आपके यहाँ काफ़ी बारिश हो रही है। तो कैसा लगा मेरा आज का ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और plant से रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में है तो आप कमेंट के थ्रू मुझसे बात कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।